भगवान बुद्ध का धंदा बना दिया कैसा धंदा धंदा बना दिया अलग अलग चल रहे हैं सारे लोग दिल्ली के अंदर जो सेकिंड संडे आता है फरवरीगा उसमें यहां मिला लगता है दो-दो मिले लगते हैं मुठी भारत उमलियों पर गिने जाने वाले जो धंदा बुद्धिष लोग हैं वो दिल्ली के अंदर हैं उनमें भी नेता गिरी अपने अपने पर्चे छपाते हैं अपने अपने फोटो लगाते हैं अपने अपने मोबाइल नमबर लिखते हैं वीडियो पर अपील करते हैं अलग-अलग का इक्राम बुद्ध पूर्ण में आ रहे हैं दसियों कालिकर में लगेंगे अलग-अलग बुद्ध पूर्णों में कोई एक संग्ठन नहीं कोई एक संग्ठन नहीं और धंब को मानने वाले जो अनुयाई हैं वो उनसे भी कई गुदुरे वो कभी ये नहीं कहते कि धंब में अलग-अलग क्यों हैं बुद्ध ने कहा कहा तक अलग-अलग संग्ठन बना के रहना है बुद्ध के धंब के बाद में टुकडे किये गए जो समराथ असोक ने मिलाए और सारे एक साथ किये तब भी समझ में नहीं आया समराथ असोक से भी के सब को एक होना चाहिए कैसे समराथ असोक के मानने वाले हो अलग-अलग चलते हो अलग-अलग काम करते हो आपका छेत अलग हो सकता है आपका जिला अलग हो सकता है आपके काम करने की कैपिशटी अलग हो सकती है, छमता अलग हो सकती है, मगर धम तो एक है, तो एक धम की धारा में आना चाहिए, एक धम की धारा में आएंगे, तो धम की धारा मजबूत होके चलेगी, हर आदमी धम में नेतागरी कर रहा है, सब पोश्ट लेके, कौन सी पोश मन्च सजा के ऐसे बैट जाते हैं जैसे धंब का कितनी बड़ी देशना वहां देने वाले हैं पूरे दिन दल बदल और अपना धंब का पिशनार की जगे कैसे अपनीा पोजिशन मैंटेंग हो उसके लिए लड़तेए अगर किसी निकाल दिया तो अपना एक नया संधर मनागे बैट जाते हैं हर साल दसियों बन जाते हैं उपर से तुर्रा ये कि हम बहुत बड़े बुद्ध का काम कर रहे हैं और हम बहुत बड़े धम का काम कर रहे हैं जब तुम धम को जाने ही नहीं धम को समझे ही नहीं धम ने कब कहा कि अलग-अलग होना है धम प्यार सिकाता है धम सब को साथ रहना सिकाता है धम करूना सिकाता है दुनिया को उपदेश देंगे भगवान बुद्ध की करूना हो और जै हो और भगवान बुद्ध ने कब कहा तुम करो ना जाए अलग अलग ऊपर से एक दूसरे की बुराइब करते रहेंगे घवान बुद्ध ने कब कहा कहा कि उब संख्ञधान अलग बनाकiliar बच जाना दूसरे क्लगोश भरैंगे भगत निल्द के जाना प्रहुत नंकर रोकना ख़ वजरात भथा पुराने धम्मिक लोग हैं इनको नेतागरी किस से सीखिये नेतागरी धम्म नहीं सीखा जो धम्म बावा साब ने लाके दिया बावा साब ने कब कहा कि तुम भारतिय बहुत महा सबा के 50 चुपड़े करना बावा साब कोई परिवार है तो क्या वो अलग लग चलाएगा धम को क्या धम्म के अलग अलग साखाय बनेगी क्या सारे बुद्विहार एक साथ नहीं आएंगे क्या धम्म के लोग एक साथ नहीं आएंगे बना चायते हो आपको नेतागरी की पड़ी हुई है आप संग में भी नेतागरी करते हैं आप संग में भी पोश्ट लेके बैठे हुए हैं आप संग में भी लेंदेन कर रहे हैं ये धम्म का पतन क्योंकि बावा साब ने जो धम्म को दिया 1956 में दुवारा से उन्होंने कभ थम तो पानी मांगेगा, वो तो पेरमपड़ा होगा आप से अच्छे तो वो विधेशी लोग हैं जो धम को ले गए और बड़े आशनी स्याते हैं देखी जागे बर्मा को, देखी जागे जापान को देखी जागे चीन को, देखी जागे सिलंगा को धम वहाँ चलता है धम भारत में इतना मजबूत स्थिती में असोग के समय रहा तो कैसे पतन हो गया क्योंकि आपने धम को सीखे नहीं अभी आप धम कम जानते हैं और जागियों में जादा उल्जे हुए है आपको धम की समझ नहीं है धम को आपने religion बना दिया, धरम बना दिया, मजब बना दिया आप दूसरों को pattern पे इसको ले के आ रहे हैं आपने सारी वो चीज़ें इसमाँ डालनी जो धम को खतम करने वाली हैं थोड़ा तो सोचिए, थोड़ा तो देखिए थोड़ा तो पड़िए, थोड़ा तो जानें बावास आपको, थोड़ा तो जानें बुद्दो को इसलिए जितने भी धम को जानने वाले या मानने वाले लोग हैं, मेरा उनसे निवेदन है कि कम से कम धम को राजनीती से और धंदे से छोड़ने बख्स दें या फिर धम को छोड़ने अगर आप धमें राजनीती और धंदा कर ना चाहते हैं तो छोड़ने धम गच्छामे धंगन्षरनंग गच्छामे संगन्षरनंग गच्छामे